हेलो फ्रेंड्स, दोस्तों क्या आप जानते हैं कि हरा सोना किसे कहते हैं? तो मैं आपको बता देता हूँ कि हरा सोना कहते हैं बांस को, क्योंकि ये बांस इकोनॉमिक दृष्टि से यानी आर्थिक दृष्टि से हमारे लिए इतना ज़्यादा महत्वपूर्ण है और ये सिर्फ लाभ ही लाभ देने वाला पौधा है। और एक्चुअल में क्या है कि आ, हमारे जीवन के हर मतलब हमारे जीवन का हर पक्ष इस पौधे से प्रभावित है, यानी जन्म से लेकर के मृत्यु पर्यंत, मतलब हर समय शादी विवाह हो, पूजा पाठ हो, आप जानते ही हैं कि हर हर अवसर पर चाहे दुख हो चाहे सुख हो, इस बांस का उपयोग अवश्य किया जाता है। तो दोस्तों बांस को एक वृक्ष नहीं माना जाता है, एक्चुअल में ये घास है। और ये सुनकर के आपको आश्चर्य होगा कि ये बांस दुनिया में सबसे तेज़ी से बढ़ने वाला पौधा होता है। आप अगर कुछ देर तक इसकी कलम लगा करके बैठ जाएं तो आप बांस को बढ़ते हुए देख सकते हैं, यानी कलम लगाते समय आप इसको नाप लीजिए और दो तीन घंटे के बाद इसको नापिए, आप देखेंगे कि इसमें आपको वृद्धि सा, साफ नज़र आएगी। तो दोस्तों ये आप लोग देख रहे हैं कि बांस ऐसा पौधा होता है जिसमें गुण ही गुण होते हैं। और आप जानते ही हैं कि गांव के पगडंडियों पर, मेड़ों पर बांस के पौधे लगा दिए जाते थे। क्या होता है ना कि बांस जो है कभी भी आसपास की ज़मीन को बंजर नहीं बनाता है। जैसा कि आजकल फैशन हो गया है यूकेलिप्टस लगाने का, तो यूकेलिप्टस क्या करता है कि आसपास की ज़मीन को पूरी तरह से बंजर बना देता है। लेकिन बांस में ये गुण होता है कि वो आसपास की ज़मीन को उपजाऊ बना देता है। और दोस्तों इसके इसके जड़ से लेकर के और इसकी जो कोमल कोपलें होती हैं उसमें तमाम तरह के ayurvedic गुण होते हैं। और बांस एक ऐसा पौधा है जिसको न तो अधिक हवा पानी की ज़रूरत है, न सूर्य की बहुत ज़्यादा रोशनी भी चाहिए। पहले तो यह खेतों के मेड़, पशुशाला या ऊसर बंजर भूमि पर भी लगा दिया जाता था, लेकिन आजकल इसकी खेती होने लगी है क्योंकि ये आर्थिक दृष्टि से इतना महत्वपूर्ण हो गया है। अब आप तो जानते ही हैं कि बांस देखिए कितने महंगे बिकते हैं। और हमारा जो असम राज्य है, उधर उत्तर पूर्व के राज्य ये बांस के लिए ही अपनी, मतलब उनकी जो इकोनॉमी है वो बांस पर ही डिपेंड करती है। बांस के तमाम घर बनाए जाते हैं, भूकंप रोधी होता है, इसमें लचीलेपन का इतना गुण होता है और कि इसके आप जहाँ पे भूकंप भूकंप प्रभावित क्षेत्र होते हैं वहाँ बांस के घर बनाए जाते हैं। और दोस्तों ये एक ऐसा पौधा है जिसमें आग नहीं पकड़ता, यानी आग रोधी होता है ये। तो ऐसे जंगलों में जहाँ पर आग लगने की संभावना ज़्यादा होती है वहाँ पे बांस के पौधे लगाए जाते हैं, क्योंकि इसमें जो सिलिकेट का एसिड होता है वो आग लगने से रोकता है। और ये दो, दोस्तों ये देखिए, ये बांस की जो कोपलें होती हैं इनमें तमाम तरह के ayurvedic गुण भरे पड़े हैं। और इसको हरा सोना कहते हैं। एक्चुअल में ये जो महिला आर्थिक शास्त्र है, यानी औरतें जो है इस अपने घरेलू उद्योग में इस बांस से तमाम तरह के पंखे, टोकरियाँ, कुर्सी, मेज वगैरह तमाम तरह की चीज़ें बनाते हैं। दोस्तों, आपने मुहावरा सुना होगा, उल्टे बांस बरेली, यानी कहने का मतलब हमारे उत्तर प्रदेश का जो बरेली का इलाका है वो बांस के लिए बहुत ही प्रसिद्ध है और बांस की बहुत ही मजबूत कुर्सियाँ, मेज, टिकाऊ चीज़ें आप लोगों ने देखा ही होगा विभिन्न मेलों वगैरह में। तो त, ये एक ऐसा पौधा है, सबसे महत्वपूर्ण चीज़ ये है कि ये प्रदूषण को कम करने वाला पौधा है और ये आसपास के वातावरण की जो एक्सेस कार्बन मोनोऑक्साइड या सल्फर डाइऑक्साइड या नाइट्रोजन डाइऑक्साइड होता है तो उसको ये अपने में एब्जॉर्ब कर लेता है। बेंजीन, क्लोरोफार्म जैसे जो खतरनाक रसायन होते हैं इनको अपने में एब्जॉर्ब कर लेता है। और दोस्तों, इसका तो आजकल अचार, काढ़ा, सिरका, तमाम तरह की शक्तिवर्धक दवाएं और वटी, जैसे वंशलोचन का नाम आपने सुना होगा, बहुत प्रसिद्ध ayurvedic ये औषधि है और उसके बहुत सारे गुण हैं जो शरीर में ताकत देता है, प्रमेह रोधक है और नेत्र ज्योति को बढ़ाने वाला है। तो इसका तो ayurvedic जो महत्व इम्पोर्टेंस है वो तो बहुत ज़्यादा है, वो कहने की बात नहीं है। हृदय रोग में, दमा में, मस्तिष्क और सांस संबंधी बीमारियों में ये बहुत ही लाभकारी है। उत्तर भारत में ये फूलों से झरे बीजों के अलावा जड़ की कटिंग से रोपाई इसकी होती है। तने के निचले भाग को तीन इंच लंबाई में काट करके और उसको लगा दिया जाता है तो नई नई जड़ें भी पौधे का रूप ले लेती हैं। तीन से चार मीटर की दूरी पौधा लगाने के कारण इसमें अन्य फसलें भी लगाई जा सकती हैं, इसलिए इसमें कोई चिंता की बात नहीं है कि इसके आसपास कोई फसलें लगाई जाएं या न लगाई जाएं। दोस्तों, इसको अपने घर में लगाना अत्यंत शुभकारी माना गया है। लगभग दो तीन फीट का बांस का पौधा आप गमले में लगाइए और अपने घर में पूरब दिशा में रखिए। वास्तु दोष के हिसाब से ये पूरब दिशा में बहुत शुभ माना जाता है। दोस्तों, आप लोग जानते ही हैं कि तमाम सुई में बांस को बहुत ही शुभ माना गया है। लोग लकी bamboo को अपने घर में अपने अंदर मेज वगैरह पर रखते हैं। तो इसको आप अगर फेंग लकी bamboo को आप लगा रहे हैं तो उसको सूखने से बचाएं। ज़्यादा केयर करने की ज़रूरत नहीं होती है, बस उसमें वाटर की मात्रा आप कम न होने दें। दोस्तों, इसके ayurvedic गुण कुछ बताता हूँ। बांस खाने से मधुमेह को नियंत्रित करने में मदद मिलती है। बांस की कोपल का काढ़ा बनाकर पीने से सांस के रोग में प्रॉब्लम में जो रुकावट वगैरह होती है वो दूर होती है। बांस के पत्रों से जो एक प्रकार का द्रव निकलता है उससे जूस एक्टिव कंपोनेंट होते हैं। बांस का खूंट यानी पहली बार जो तना निकलता है वो रक्तचाप और कोलेस्ट्रॉल को घटाने की उसकी दवा बनती है। और इसमें तमाम तरह के जिंक, मैग, मैंगनीज, तमाम तरह के विटामिन्स वगैरह भी पाए जाते हैं। दोस्तों, ये बहुत बड़ा आर्थिक संबल भी है। इससे कागज़, बांसुरी, वायलिन वगैरह बनाया जाता है। भूकंप रोधी घर, झोपड़ी, छत बनाने में उपयोग, अगरबत्ती, पेंसिल, माचिस, टूथपिक, तमाम तरह की बल्ली, सीढ़ी, टोकरी, चारपाई और इस तरह से तमाम तरह की चीज़ें, फर्नीचर और साज सज्जे के तमाम तरह के जो कलात्मक चीज़ें होती हैं वो सारी चीज़ें बनाई जाती हैं। दोस्तों, बांस एक ऐसा पौधा है जिसे न तो अधिक हवा पानी की ज़रूरत होती है, न सूर्य की रोशनी की। यह ऊसर बंजर ज़मीन में भी बड़े आराम से लगाया जा सकता है और इसको लगाने का सबसे अच्छा समय माना गया है बसंत ऋतु, यानी जब बहुत ज़्यादा ठंडक न हो और न बहुत ज़्यादा गर्मी हो। और इसको लगाने के शुरुआत में आप इसमें निरंतर पानी वगैरह देते रहें जिससे कि ये सूखने न पाए। और उसके बाद जब ये तो बहुत तेज़ी से बढ़ने वाला पौधा है और एक बार जब ये बढ़ने लगेगा तो आप इसको कोई केयर करने की बिल्कुल भी ज़रूरत नहीं होगी। दोस्तों, इसमें न तो कोई तरह के, के कीटाणु लगते हैं, न बैक्टीरिया, न वायरस, कोई भी चीज़ इसमें कोई प्रॉब्लम नहीं होती। इसलिए बांस की खेत बांस की खेती अगर आपके पास खेत वगैरह है तो आप आप उसमें आठ दस जगह बांस लगा दीजिए और आप जान लीजिए कि साल भर में आपको कई लाख रुपए का आर्थिक लाभ होने की पूरी पूरी चांसेस बनी रहती है। तो दोस्तों, ये वीडियो आप लोग को कैसा लग रहा है, तो अगर अच्छा लग रहा हो तो प्लीज़ कमेंट में ज़रूर बताइएगा। थैंक्स फॉर वॉचिंग दोस्तों।